पिछले महिने हम सभी ने इसकी special century को celebrate किया है। आपकी भागीदारी ही इस कारकम की सबसे बड़ी ताकत है। सोवे एपिशोड के ब्रोडकास के समय एक प्रकार से पुरा देश एक सुत्र में बन गया था। हमारे सभाई कर्मी भाईबेन हो और फिर अलग-अलग सेक्टर्स के दिगज मन की बात ने सब को एक साथ लाने का काम किया है। आप सभी ने जो आत्मियता और स्ने मन की बात के लिए दिखाया है वो अभूत पुर्व हैं भावुक कर देने वाला है। जब मन की बात का प्रसारण हुआ है तो उस समय दुनिया के अलग-अलग देशों में अलग-अलग टाइम जोन में कहीं शाम हो रही थी तो कहीं देर रात थी। इसके बावजूद बड़ी संख्या में लोगों ने सौवे एपिसोड को सुनने के लिए समय निकाला। मैंने हजारों मिल दूर नुजिलेन का वो वीडियो भी देखा जिसमें सौवर्स की एक माताजी अपना आशिरवात दे रही है। मन की बात को लेकर देश विदेश के लोगों ने अपने विचार रखे हैं। मेरे प्यारे देश वाचियों, बीटे दिनों हमने मन की बात में काशी तमिल संगमम की बात की, सौराष्ट्र तमिल संगमम की बात की, कुछ समय पहले ही वारानसी में काशी तेलुगु संगमम भी हुआ, एक भारत स्रेष्ट भारत की भावना को ताकत देने वारा। ऐसे ही एक और अनूठा प्रयास देश में हुआ है, ये प्रयास है युवा संगम का, मैंने सोचा, इस बारे में विस्तार से क्यों न उन्हीं लोगें से पूछा जाए, जिस अनूठे प्रयास का हिस्सा रहे हैं, इसलिए अभी मेरे साथ फोन पर दो युवा जुड़े हुए हैं, एक है अरुनाचल प्रदेश के ग्यामर नोकुम जी और दूसरी बेटी है बिहार की बेटिया विशाखा सेंजी, आईए पहले हम ग्यामर नोकुम जी से बात करते हैं, ग्यामर जी नमस्ते, नमस्ते मोड करना चाहता हूं, युवा संगम में गए कहां, कैसे गए, क्या हुआ? कोई सेलेक्शन आपको करना था? कैसा रहा आपका राजस्तान यात्रा? आप पहली बार राजस्तान गहे थे? हाँ, मैं पहली बार आरनाचल के बाहर गया था, मैंने तो जो राजस्तान के कीले, ये सब्ट मैंने बस फिल्म और फोन में ही देखा था ना, तो मैंने जब पहली बार गया तो मेरा एक्स्पिरियंस बहुत ही, वहा के लोग बहुत ही अच्छे थे और जो हमें त्रित्में बहुत ही अच्छा था राजस्तान के बीजे, देखी आपको तो सबसे बड़ा फाइदा ये हुआ है कि अरुनाचल में भी वीरों की घृत बहुत हूं, वीरों की भूमी है, और नारुनाचल में सीमा पर जो सईनिक है, उसमें जब भी राजस्तान की लोग मिलेंगे तो आ कि मेरा स्थान जाया ता ऐसा नुबव था तो आपके तो देकर ता एक दम से बढ़ जाएगी अच्छा आपको महां कोई समानता है भी ध्यान में आई होगे आपको लगता होगा हाँ यार यार रूना चलमत भी तो ऐसा ही है जो एक समानता मुझे मिले ना वो थी कि जो देश्प्रेम है ना और जो एक भारत स्रेश्ट भारत का जो वीजन और जो फीलिंग जो मुझे बेखा तो कि अलवातार में भी लोग अपने आपको बहुत ही गर्व मैसुश करते है कि वो बारती है और राजस्तान में भी लोग मुझे बहुत ही ज़्यादा नजर आया और इस्पेसली जो युवा पीरी है ना क्योंकि मैंने उधर में बहुत सारी युवा के साथ इंटरेक्ट और बाचित किया ना तो वो चीच जो मुझे बहुत सिमिलर्टी नजर आया जो कि वो चाहते कि भारत के लिए जो कुछ करन है तो आप सोशल मीडियाब एक्टिव है जी मुझे जिन एक्टिव हो तो आपने ब्लॉग लिखना चाहिए अपना ये युवा संगम का अनुभव कैसे रहा आपने उसमें एन्रोल कैसे किया राजस्तान में अनुभव कैसा रहा ताकि देश भर की युवाओं को पता चले कि एक भारत स्रेश भारत का मातमे क्या है योजना क्या है उसका फाइदा युवा कैसे ले सकते हैं पूर आपने एक्स्पिरिंस का ब्लॉग लिखना चाहिए तो बहुत लोगों को पढ़ने के लिए काम आएगा जी मैं जरूर दरूंगा गयमर जी बहुत अच्छा लगा आप से बात करके और आप सब युवां देश के लिए देश के उजवल भविश के लिए क्योंकि पच्छी साल अत्यंत महत्वपूर्ण है आपके जीवन के भी और देश के जीवन के भी तो मेरी बहुत-बहुत सुब कामना है धन्यवाद धन्यवाद मौजी आपको भी आनुभव तो भैतरिन रहा आएगे अब विहार की बेटी विशाखा सी जी से बात करते हैं विशाखा जी नमस्कार अचा विशाखा जी पहले अपने बारे में बताईए फिर मुझे युवा संगम के विशे में में जानना है मैं बिहार के सासरा नाम के शहर की निवाशी हूँ और मुझे युवा संगम के बारे में मेरे कॉलेज के वाटसब ग्रूप के मैसेश के थ्रू पता चला था सबसे पहले तो उसके बाद फिर मैंने पता करा इसके बारे में और डीटेल निकाली की ये क्या है तो मुझे पत से घूम के तमिलाडू जा के वापस आई वो जो एक्सपोजर मैंने गेन किया उसके बाद मुझे अभी बहुत जादा ऐसा प्राउड पील होता है तो मुझे बहुत ही जादा खुशी है उस प्रोग्राम में पाट लेने की और मैं तहें दिल से अभार व्यक्त करती हूं आपका कि आपने हमारे जैसे युवाव के लिए इतना बेतरीन प्रोग्राम बनाया जिससे हम भारत के विभिन भागों के कल्चर को अड़ाप्ट कर सक ही जब मैंने ये तर्ष क करना शुरू किया गोगल पर तभी मुझे पता चाल गया था कि बिहार के डैलिट को तमिल अर्डव के । Georg के साथ इसमें पाट लिया और मुझे बहुत खुशी है आपका पहली बार जाना हुआ तमिलाडू जी मैं पहली बार गई थी अच्छा कोई खास यादगार चीज अगर आप कहना चाहें तो क्या कहेंगे देश के विवास सुन रहे हैं आपको जी पूरा ज़र्दी माने तो में चीज जो मुझे लगी वहां पे वह पहली चीज तो ये कि किसी को भी मौका नहीं मिलता है इसरों में जाने का और हम डेलिगेट्स थे तो हमें ये मौका मिला था कि हम इसरों में जाएं दूसरी बात सबसे अच्छी थी वह थी जब हम राजभावान में गया और हम अज़े कि फून मिला, थो ये काफी सही और सबसे यादगार मोमिन था मेरे लिए, बिहार में तो खाने का तरिक्थालग था अलग में खाने का तरिकालग है। जी, तोवो सैट हो गया था पुरी तरह? वहाँ जब हम लोग गय थे तो साउथ इंजिन कुजीन है वहाँ पर तमिल नाडो में तो जैसे ही हम लोग गय थे तो वहाँ जाते के साथ हमें डोसा, इडली, सामवर, उत्पम, वड़ा, उपमा यह सब सर्फ किया गया था, तो पहले जब हमने ट्राइ करा, तो बहुत ही हिल्दी है अच्छली, बहुत ही ज़्यादा टेस्ट में भी बहतरी में और हमारे नौर्थ के खाने से बहुत ही ज़्यादा अलग है, तो मुझे वहाँ का खाना भी बहुत अच्छा लगा और दोस्ती हो गई है, प्लस बीच में एक CII का वेलकम सर्मानी था, तो वहाँ पे आसपास के कॉलिज के भी बहुत सारे स्टूडेंट्स आय थे, तो वहाँ हमने उन स्टूडेंट से भी इंटरैक्ट किया, और मुझे बहुत अच्छा लगा उन लोगों से मिलके, काफी आप एक ब्लॉग लेखिए, और सोशल मेडिया पर यह आपको पूरा अनुभव, एक तो यह जिवा संगम का, फिर एक भारत्सरेश वारत का, और फिर तमिल नाडू में अपना पन जो मिला, जो आपको स्वागत सत्कार हुआ, तमिल लोगों का प्यार मिला, यह सारी चीज आपको मेरी बहुत-बहुत सुबकामना है, युवा संगम में आपने जो सीखा है, वो जीवन परियंत आपके साथ रहे, यही मेरी आप सबकी प्रतिए, शुबकामना है, साथियों, भारत की सक्ती इसकी विवितता में है, हमारे देश में देखने के लिए बहुत कुछ है, इसी को देखते हुए, एजुकेशन मिनिस्ट्री ने युवा संगम नाम से एक बहतरीन पहल की है, इस पहल का उदेश, पीपल टू पीपल कनेक्ट बढ़ाने के साथ ही, देश के युवाओं को आपस में घुलने मिलने का मोका देना, विविन राज्यों के उच्छ सिक्ष समस्तानों को इस से जोड़ा रहा है, युवा संगम में, युवा दिशरे राज्यों के शेहरों और घावों में जाते हैं, उन्हें अलग अलग तरह के लोगों के साथ मिलने का मोका मिलता है, युवा संगम के फर्स राउंड में लगवग, बारा सु युवा, देश के बा आपिस लौट रहे हैं, जो जीवन भर उनके रदे में बसी रहेगी, हमने देखा हैं कि कई बड़ी कंपनियों के CEO, बिजनेस लिडर्स, उन्होंने बैग पेकर्स की तरह भारत में समय गुजा रहा है, मैं जब दूसरे देशों के लिडर्स से मिलता हूं, तो कई बार वो भी बताते हैं कि वो अपनी युवावस्ता में भारत घुमने के लिए गए थे, हमारे भारत में इतना कुछ जानने और देखने के लिए हैं कि आपके उत्सुता हर बार बढ़ती ही जाएगी, मुझे उमीद है कि इन रोमान्चक अनुभाओं को जानकर आप भी देश के अ जपान में हिरोशिमा में था, वहां मुझे हिरोशिमा पीस मेमोरियल मुजियम में जाने का अवसर मिला, यह एक भावक कर देने वला आनुभ हो था, जब हम इत्यास की आदाओं को संजोकर रखते हैं, तो वाने वाली पीजों की बहुत मदद करता है, कई बार मुजियम मे एक्सपो का भी आयोजन किया था, इसमें दुनिया के बारा सो से अधीक मुजियम की विजहस्ताओं को दर्शाय रहा, हमारे हाँ भारत में अलग अलग प्रकार के ऐसे कई मुजियम्स हैं, जो हमारे अतीत से जुड़े अनेक पहलूँओं को प्रदर्सित करते हैं, जैसे एक अनुखा संग्रहाल है, म्यूजियो कैमेरा, इसमें अठारा सो साट के बाद के आठ हजार से ज़्यादा कैमेरो का कलेक्शन मुजूद है, तमिल्नावड के मुजियम अप पॉसिबिलिटीज को हमारे दिव्यांग जनों को ध्यान में रखकर डिजाइन किया गया है, हजार से भी हधिक चीजें समर्ख्षित की गई है, साल 2010 में स्थापित इंडियन मेमरी प्रोजेक्ट एक तरह का ऑनलाइन मुजियम है, इसे दुनिया भर से भेजी गई तस्वीरों और कहानियों के माध्यम से भारत के गवरोफशाल इतिहास की कड़ियों को जोड़ने में जुटा है, विभाजन की विभीशिका से जुड़ी स्मूर्थियों को भी सामने रहने का प्रयास किया गया है, बीते वर्सों में भी हमने भारत में नए नए तरह के मुजियम और मेमोरियल बनते देखे हैं, स्वाधिनता संगराम में आदिवाजी भाई बहनों के योगद प्रधान को समर्पित दस नए मुजियम बनाए जा रहे हैं, कोलकता के विक्टोरिया मेमोरियल में विपलो भी भारत गैलेरी हो, क्या फिर जलिया वाला वाग मेमोरियल का पुनरुधार, देश के सभी पूर्व प्रधान मंद्रियों को समर्पित प्यम मुजियम भी अज दिल्ली की सोभा बढ़ा रहा है, दिल्ली में ही नेशनल वार मेमोरियल और पुलिस मेमोरियल में हर रोज अनेकों लोग शहीदों को नमन करने आते हैं, ऐतियासी की दान्डी आतरा को समर्पित दान्डी मेमोरियल हो या फिर स्टेची ओफ यूनिटी मुजियम, खैर मुजियम की लिस्ट काफी लंबी है, और पहली बार देश में सभी मुजियम की बारे में जरूरी जानकारियों को कमपैल भी किया गया है, मुजियम कि स्थिम पर आधारीत है, वहां किस तरह की वस्तुएं रखी है, वहां की कॉंटेक्ट डिटेल्स क्या है, इस सब कुछ एक ओनलाइन डिरेक्टरी में समाहित है, मेरा आपसा आगरह है कि आपको जब भी मुखा मिले, अपने देश के इन मुजियम को देखने जरूर जाएं, अब वहां की आकरसक तश्विरों को हैस्टेग मुजियम मेमरीज पर सेर करना भी न भूलें, इस से अपनी वैभो साल संस्कृते के साथ हम भारतियों का जुड़ाव और मजबुत होगा, मेरे प्यारे देशवासियों, हम सबने एक कहावत कई बार सुनी होगी, बार बार सुनी होगी, बिन पानी सबसून, बिना पानी जीवन पर संकर तो रहताई है, व्यक्ति और देश का विकास भी ठप है, बविश की इसी चुनोंती को देखते हुए, आज देश के हर जीले में 75 अमरुत सरोवरों का निर्मान किया जा रहा है, हमारे अमरुत सरोवर इसलिए विशेस हैं, क्योंकि ये आजहादी के अमरुत काल में बन रहे हैं, और इसमें लोगों का अमरुत प्रयास लगा है आपको जानकर अच्छा लगेगा कि अब तक पचास हजार से जादा अमरुत सरोवरों का निर्मान भी हो चुका है, ये जल सवरक्षन के दिशा में बहुत बड़ा कदम है, साथियों हम हर गर्मी में इसी तरह पानी से जुड़ी चुनोतियों के बारे में बात करते रहते ह इस बार भी हम इस विशे को लेंगे, लेकिन इस बार चर्चा करेंगे जल सवरक्षन से जुड़े स्टार्ट अप्स की, एक स्टार्ट अप है फ्लॉक्स जैन, ये स्टार्ट अप आईयोटी एनेबल तकनिक के जरिये वाटर मैनेजमेंट के विकल्प देता है, ये टेक्न पानी के इस्तिमाल के पैटर्स बताएगा और पानी के प्रभावी इस्तिमाल में मदद करेगा, एक और स्टार्ट अप है, लिव एन सेंस, ये आर्टिफिशल इंटेलिजेंस और मशिन लर्निंग पर आधारिक प्रेट्फरम है, इसकी मदद से वाटर डिस्टुबिशन की प्रभावी निगरानी की जा सकेगी, इससे ये भी पता चल सकेगा कि कहां कितना पानी बरबाद हो रहा है, एक और स्टार्ट अप है, कुम्भी कागज, एक कुम्भी कागज ऐसा विशह है, मुझे पक्का विश्वास है, आपको भी बहुत पसंद आएगा, कुम्भी काग कागज स्टार्ट अप, उसने एक विशेस काम सुरू किया है, वे जल कुम्भी से कागज बनाने का काम कर रहे हैं, यानि जो जल कुम्भी कभी जल स्त्रोतों के लिए एक समस्या समझी जाती थी, उसी से अब कागज बनने लगा है, साथियों, कई हुआ, अगर इनोवेशन और टेक्नोलोजी के जरिये काम कर रहे हैं, तो कई युआ यसे भी हैं, जो समाज को जागरुक करने के मिशन में भी लगे हुई हैं, जैसे कि चतिसगड में बालो जिले की युआ हैं, यहां के युआओं ने पानी बचाने के लिए एक अभियान शुरू किया है, ये घर घ जाकर लोगों को जल समरक्षन के लिए जागरुक करते हैं, कहीं शादी ब्याज जैसा कोई आयोजन होता है, तो युआओं का ये गरुप बहां जाकर पानी का दुरुप्योग कैसे रोका जा सकता है, इसकी जानका दी देता है, पानी के सदुप्योग से जुड़ा एक प् बांत का रस्ता निकाला है, बोरी बांत से पानी कटा होने के कारण, यहां साग सबजियां भी पैता होने लगी हैं, इससे लोगों की आवद्नी भी बढ़ रही हैं, और इलाके की जरुते भी पूरी हो रही हैं, जन्भागी दारी का कोई भी प्रयास कैसे कई बढ़लाओं को साथ लेकर आता है, खूटी इसका एक आकरशक उधारन बन गया है, मैं यहां के लोगों को इस प्रयास के लिए बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूँ, मेरे प्यारे देशवासियों, 1965 के युद्ध के समय, हमारे पूर्व प्रधान मंतरी लाल बादूर सास्त्री जी ने जय जवान, जय किसान का नारा दिया था, बाद में अटल जी ने इसमें जय विज्यान भी जोड़ दिया था, कुछ वर्स पहले देश के विज्यानी कों से बात करते हुए मैंने जय अनुसंधान की बात की थी, मन की बात में आज बात एक ऐसे व्यक्ति की एक ऐसी सहुस्था की जो जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान और जय अनुसंदान इन चारों का ही प्रतिवीम है ये सज्जन है महराश्टर के स्रिमान सिवाजी शामराव डोले जी, सिवाजी डोले नासिक जिले के छोटे से गाउं के रहने वाले हैं वो गरीब आदिवासिक किसान परिवार से आते हैं और एक पुर्वसाइनिक भी है फोज में रहते हूं उन्होंने अपना जीवन देश के लिए लगाया रेटायर होने के बाद उन्होंने कुछ नाया सिखने का फैसला किया और एग्रिकल्चर में डिप्लोमा किया यानि वो जय जवन से जय किसान की तरफ बढ़ चले अब हर पल उनकी कोशिज यही रहती है कि कैसे कृशिक शेत्र में अपना अधिक से अधिक योगदान दे अपने इस अभियान में सिवाजी डोले जी ने 20 लोगों की एक छोटी सी टीम मनाई और कुछ पूर्व सहिजनिकों को भी इसमें जोड़ा इसके बाद उनकी स्टीम ने वैंकटेश्वर कोपरेटिव पावर एंड एग्रो प्रोसेसिंग लिमेटेड नाम की एक सहकारी संस्ता का प्रभंदन अपने हाथ में ले लिया ये सहकारी संस्ता निश्क्रिय पड़ी थी जिसे रिवायू करने का बिड़ावना ने उठाया देखते ही देखते आज वैंकटेश्वर कोपरेटिव का विस्तार कई जीलों में हो गया है आज ये टीम महाराष्ट और करनाटका में काम कर रही है इससे करीब अठारा हजार लोग जुड़े हैं जिन में काफी संख्या में हमारे एक्स सर्विसमेन भी है नासिक के माले गाउं में इस टीम के सदत से पान सो एकर से ज्यादा जमीन में एग्रो फार्मिंग कर रहे हैं ये टीम जल सवरक्षन के लिए भी कई तालाब भी बनवाने में जुटी हैं खास बात यह है कि इन्होंने और्गेनिक फार्मिंग और डेरी भी शुरू की हैं अब इनके उगाये अंगुरों को यूरोप में भी एक्सपोर्ट किया जा रहा है इस टीम की जो दो बड़ी विशेश्था हैं जिसने मेरा ध्यान आकरसित किया है वो यह है जय विज्ञान और जय अनुसंधान इसके सदसे टेक्नोलोजी और मोडन एग्रो प्रैक्टिसिस का अधिक से अधिक उप्योग कर रहे हैं दूसरी विशेश्था यह है कि वे एक्सपोर्ट के लिए जरूरी कई तरह के सर्टिफिकेशन पर भी फोकस कर रहे हैं सहकार से समुरुद्धी की भावना के साथ काम कर रही इस टीम की मैं सरहाना करता हूँ इस प्रयास से ना सिर्फ बड़ी संख्या में लोगों का ससक्तिकन हुआ है बलकि आजी विका के अनेक साधन भी बने हैं मुझे उमीद है कि हप्रयास मन की बात के हर स्रोता को प्रेरित करेगा मेरे पहरे देशवासियों आज 28 माई को महान स्वतंतरता सेनानी वीर सावरकरजी की जेनती है उनके त्याग, साहस और संकल पसक्ति से जुड़ी गाथाए आज भी हम सब को प्रेरित करती है मैं वो दिन भूल नहीं सकता जब मैं अंडामान में उस कोठी में गया था जहां वीर सावरकर ने काला पानी की सजा काटी थी वीर सावरकर का व्यक्तित्व द्रड़ता और विशालता से समाहित था उनके निर्भीक और स्वाभीमानी स्वभाव को गुलामी की मानसिक्ता बिलकुल भी रास नहीं आती थी स्वतंतरता अंडोलनी नहीं सामाजिक समानता और सामाजिक न्याय के लिए भी वीर सावरकर ने जितना कुछ किया उसे आज भी याद किया जाता है साथियों कुछ दिन बाद चार जूल को संतक कबिरदास जी की भी जेंती है कबिरदास जी ने जो मार्ख में दिखाया है वो आज भी उतना ही प्रासंगिक है कबिरदास जी कहते थे कबीरा कुवा एक है पानी भरे अनेक बरतन में ही भेद है पानी सब में एक यानि कुए पर भरे भिन भिन तरह के लोग पानी भरने आए हैं लेकिन कुवा किसी में भेद नहीं करता पानी तो सभी बरतनों में एक ही होता है संत कबीर ने समाज को मांटने वाली हर कूपरथा का विरोत किया समाज को जागरूत करने का प्रयास किया आज जब देश विक्सित होने के संकल्प के साथ आगे बढ़ रहा है तो हमें संत कबीर से प्रेणा लेते हुए समाज को ससक्त करने के अपने प्रयास और बढ़ाने चाहिए मेरे पहरे देशवासियों अब मैं आपसे देश के एक ऐसी महान हस्ति के बारे में चर्चा करने जहां रहा हूँ जिन्होंने राजनीती और फिल्म जगत में अपनी अध्भूत प्रतिभा के बल पर अमिट छाप छोड़ी इस महान हस्ति का नाम है एंटी रामाराव जिने हम सभी एंटी आर के नाम से भी जानते हैं आज एंटी आर की सौवी जेनती है अपनी बहमुखी प्रतिभा के बल पर वो ना सिर्फ तेलुकु सिनेमा के महानायक बने बलकि उन्होंने करोडों लोगों का दिल भी जीता क्या आपको मालू है कि उन्होंने तीन सो से अधिक फिल्मों में काम किया था उन्होंने कई एतिहासिक पांत्रों को अपने अभिनाई के दम पर फिर से जिवन्त कर दिया था भगवान कृष्ण, राम और ऐसी कई अन्य भुमिकाओं में NTR के एक्टिंग को लोगों ने इतना पसंद किया कि लोग उन्हें आज भी याद करते हैं NTR ने सिनेमा जगत के साथ साथ राजनिती में भी अपनी अलग पहचान बनाई थी यहां भी उन्हें लोगों का भरपूर प्यार और आसिरवाद मिला, देश दुनिया में लाखों लोगों के दिलों पर राज करने वाले NTR रामा राव जी को मैं अपनी विनम्रस रधांजली अर्पित करता हूँ मेरे पैरे देश वासियों, मन की बात में इस बार इतना ही, अगली बार कुछ नए विश्यों को इसाथ आपके बीच आऊंगा, तब तक कुछ इलाकों में गर्मी और ज़्यादा बढ़ चुकी होगी, कहीं कहीं पर बारिज भी शुरू हो जाएगी, आपको मौसम की हर पर भी मनाएंगे, उसकी भी देश विदेश में तयारिया चल रही है, आप इन तयारियों के बारे में भी अपने मन की बात मुझे लिखते रहिए, किसी और विशे पर कोई और जानकरी अगर आपको मिलें, तो वो भी मुझे बताइएगा, मेरा प्यास जादा से जादा सुझ बहुत बहुत धन्यवाद, अब मिलेंगे अगले महिने, तब तक के लिए मुझे बिदा देजिए, नमस्कार